नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आत्मलोक का जो तीसरा लोक है इसके बारे में हम जानकारी लेने की कोशिश करेंगे। पहले और दूसरे लोक के बारे में हमने जानकारी ली है। मैंने पहले भी आपको कहा था कि आत्मलोक में टोटल सात लोक है और इसमें जो पहले तीन लोक है उसको नरक कहा जाएगा और वहाँ पर जो आत्माएँ रहती है वो बहुत ही बुरी परिस्थिति में ही रहती है। और यहाँ पर जो आत्मा आत्माएँ होती है वो उन्होंने मतलब पृथ्वी पर आने के बाद बहुत बड़े बड़े पाप ही ज़्यादातर किए होते हैं, इसलिए उनको यहाँ पर रहना पड़ता है। जो पहला लोक है वहाँ पर ज़रा भी प्रकाश नहीं है। वहाँ की आत्माएँ जो होती है उनका जो शरीर होता है वो पूरा भी नहीं होता, उनको रेंग कर कहीं ना कहीं चलना पड़ता है। इस तरीके से बहुत ही बुरी अवस्था में वो वहाँ पे रहती है। इसको हमने पहले लोक में ले देखा था। उसके बाद जो दूसरा लोक है वहाँ पर आत्माओं का जो शरीर है एकदम आधे अधूरे नहीं रहते, लेकिन फिर भी वो एकदम मतलब एकदम खुशी में जीते हैं ऐसे नहीं होता। उनको वहाँ पर बहुत ही दुख में जीना पड़ता है। वहाँ पर जो वातावरण है वो भी इतना अच्छा नहीं होता। आत्माएँ जो होती है वहाँ पर वो एक दूसरे के साथ झगड़ती है, एक दूसरे के साथ बुरा व्यवहार करती है। तो ऐसी बहुत ही बुरी परिस्थिति में वहाँ पर दिन उनको काटने पड़ते हैं। और अगर हम तीसरे लोक की बात करें तो जो तीसरा लोक है यहाँ पर पूरे तरीके से अंधेरा नहीं है, लेकिन यहाँ पर फिर भी प्रकाश नहीं है। मैं आपको एक इमेज दिखाता हूँ, इसको कहते हैं ग्रे वर्ल्ड, मतलब एक उस तरीके से मतलब एक दुनिया जिसे ग्रे दुनिया हम कह सकते हैं, वैसा यहाँ पर वातावरण होता है। यहाँ पर ज़रा भी प्रकाश उस तरीके से नहीं होता, लेकिन जितना मतलब पहले और दूसरे लोक में अंधेरा होता है इतना अंधेरा यहाँ पर नहीं होता। यहाँ की जो आत्माएं होती है एकदम उनको हम बड़े पापी नहीं कह सकते। जैसे उदाहरण के लिए पहले और दूसरे के लोक की जो आत्माएं होती है उन्होंने पृथ्वी पर जब वो आ रहे थे, पृथ्वी पर मतलब उन्होंने जब जीवन जिया था तब उन्होंने बहुत बड़े बड़े पाप किए थे। मतलब जैसे कि किसी का खून कर देना, किसी को बेघर करना, किसी की ज़िंदगी बर्बाद कर देना, लोगों को बस दुख और दुख ही देना, हमारे अपने लोगों को जिन्होंने हमें मतलब पाला पोसा है उनको भी बहुत ही ज़्यादा मतलब दुख देते बैठना। तो इन सारी चीज़ों से मतलब एक जो बड़े महापाप करते हैं, ऐसे जो आत्माएं होती है वो आत्मलोक में जब चली जाएंगी तो वो पहले और दूसरे लोक में चली जाएंगी। लेकिन तीसरे लोक में ऐसी जो ऐसी ज़्यादातर आत्माएँ होती है दोस्तों कि जिन्होंने पृथ्वी पर आकर बस अपने बारे में सोचा, उन्होंने छोटे मोटे मतलब पाप करे। मतलब उदाहरण के लिए कह रहा हूँ कि कोई एक इंसान गुस्सैल है तो उसने अपने मतलब परिवार को हमेशा उसने बुरा ही कुछ कहा, हमेशा लोगों को ठगा, लोगों से पैसे मतलब लूटे, अपने लोगों के बारे में उसने मतलब कभी सोचा नहीं, सिर्फ अपने बारे में सोचा, दूसरे के बारे में कभी भी नहीं सोचा, सिर्फ अपना ही वो खाते बैठा, अपने लोगों को भी उसने कुछ भी नहीं ये किया, बस मतलब एकदम स्वार्थी जैसे नीच प्रवृत्ति का जो इंसान होता है। हाँ, उसने किसी का खून नहीं किया है, लेकिन फिर भी उसने अपने कर्मों से बहुत ज़्यादा पाप जमा किया है। तो इस तरीके से ऐसी जो आत्माएं होती है वो तीसरे लोक पर होती है। ऐसी जो आत्माएं होती है उनको सुधरने का भी वहाँ पर बहुत ही अच्छे से मौका दिया जाएगा। लेकिन ये एकदम मतलब काम क्रोध लोभ में हम जैसे बोलते हैं ना, ये पाप है और ये नरक के दरवाजे है, तो वैसा जो दुनिया है, ऐसी जो लोग है वो वैसे ही दुनिया में चले जाएंगे। यहाँ की जो आत्माएं होती है वो जब यहाँ पर आती है, जैसे किस लोगों को ये भी लग सकता है कि उनकी आत्मा ही पापी होगी, ऐसे नहीं होता। पृथ्वी पर उन्होंने पाप करे, लेकिन आत्मलोक में जब वो आते हैं तब उनको पता चलता है कि मैं तो एकदम बुरी दुनिया में आ गया हूँ।
तब उनको बहुत ज़्यादातर जो तीसरे लोक की आत्माएं होती हैं उनको पछतावा ही होते हुए दिखाई दिया है। तीसरा जो लोक है उसके बारे में हम जानकारी ले तो तीसरा लोक एकदम ग्रे वर्ल्ड जैसा है, जैसे मैंने आपको कहा, और वहाँ पर भी पूरी तरीके से मतलब कहीं ना कहीं प्रकाश नहीं है। यहाँ पर भी आत्माएं समुदाय में ही रहेंगी अपने लोगों के साथ, लेकिन वहाँ पर भी वो ज़्यादातर झगड़ती रहती है। थोड़ा बहुत थोड़ा सा अच्छे से बोल लिया, लेकिन ज़्यादातर झगड़ते बैठना, दूसरे को दोष देते बैठना, अपने पछतावे पे मतलब कहीं ना कहीं रोते बैठना, तो इन सारी चीज़ों से वो परेशान हो जाती है वहाँ पर। और ऐसी जो आत्माएं होती है तीसरे लोक में, बहुत ज़्यादा ये देखा गया है कि वो सुधरने के लिए बहुत बार तैयार होती है। जैसे पहले लोक की जो आत्माएँ होती है वो इतने निचले स्तर पर गिरे होते हैं, तो ऐसी जो आत्माएँ होती है वो सुधरने की मतलब कोशिश करते हैं, लेकिन बहुत बार उनको संभव भी नहीं होता। लेकिन दूसरे लोक में भी थोड़ी सी सुधरने की कोशिश करती है आत्माएं, लेकिन तीसरे लोक की जो आत्माएं हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे से सुधरने की भी कोशिश करती है। और इसमें बहुत सारी आत्माएं ज़्यादातर सफल होती हुई दिखाई देती है, क्योंकि उनको पछतावा सच में होता रहता है। तीसरे लोक की अगर हम आत्माओं की बात करें तो ये आत्माएं ऐसी होती है कि कहीं ना कहीं उनको सुधरना तो है, लेकिन जब वो पृथ्वी पर आती है तब बहुत बार ये देखा गया है कि वो फिर से पाप करने लगती है, क्योंकि तब वो समझ नहीं पाती या फिर अपने मन पर वो कंट्रोल नहीं कर पाती। जैसे कोई एक इंसान है, उसने पृथ्वी पर आने के बाद बहुत सारे लोगों को पैसे से ठगा है और बहुत सारे लोगों के पैसे ठगने के वजह से वो निचले स्तर पर चला गया तीसरे लोक में। अब उसको बहुत ही ज़्यादा पछतावा हो गया है कि मैंने बहुत ही बुरे कर्म किए, मैं अभी अपने आप पर कंट्रोल करूँगा। या फिर वो कुछ ऐसी सेफ चीज़ें करने की कोशिश करता है, जैसे कि अगर वो पृथ्वी पर जब जन्म लेगा तब उसको संभालने के लिए उसके पिताजी हो या फिर उसकी माँ हो या फिर उसका बड़ा भाई हो या फिर बहन हो, वो उसको समझाने की हो सकता है कि कोशिश करे कि तुम लोभी मत बनो, क्योंकि कैसे होता है कि आत्माएं जो होती है वो तुरंत नहीं बदलती। तो ऐसा जो इंसान है अपने पाप को मतलब उसको स्वीकार करेगा, बाद में वो ये कहेगा कि कहीं ना कहीं अब मैं कोई भी पाप नहीं करूँगा, जो मेरे अंदर लोभ है मैं इसका खाऊं पैसा उसका खाऊं, इसको मैं पूरी तरीके से नष्ट करने की कोशिश करूँगा, मैं एक अच्छा इंसान बनूंगा, ऐसे वो सोचेगा उसकी आत्मा। लेकिन जब वो पृथ्वी पर आएगी तब उसका जो मूल स्वभाव है वो तुरंत बदलता नहीं है। तब वो हो सकता है कि जब लोगों के पैसे ठगने की कोशिश करे तब उसके परिवार वाले उसको सुधारने की कोशिश करे कि बाबा तुम बुरा कर्म मत करो, इसका फल तुम्हें बुरा मिल सकता है। अब पृथ्वी पर तो उसको ये नहीं बोलेगा कोई कि तुम्हें नरक में जाना पड़ेगा दूसरे तीसरे लोक में, लेकिन उसको सुधारने के हमें भी मतलब मैं भी अगर कुछ बुरा कर रहा हूँ तो मेरे करीबी लोग मुझे समझाने की कोशिश करेंगे। तो वैसा ही उस आत्मा के साथ होता है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर आती है दोस्तों कि उनकी जो आत्मा है एक अच्छे स्तर पर नहीं गई है कि जहाँ पे उनका कंट्रोल बहुत ही अच्छा हो अपने आप पर। इसलिए ऐसी जो आत्माएं होती है वो जो फिर से जब पाप करेंगी तब उनको कोई अगर समझाने वाला भी हो फिर भी वो सुधरती नहीं है। ये भी देखा गया है, जैसे आपने भी देखा होगा कुछ लोग शराब पियेंगे, कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा दूसरे को ठगते बैठेंगे, उनको हम कितना भी जाकर समझाए तो वो हाँ हाँ करेंगे, लेकिन वो सुधरते नहीं हैं। तो इसलिए ऐसी जो आत्माएं हैं तीसरे लोक की वो बहुत बार सुधरने की भी कोशिश करेंगी, लेकिन इतना उनका कंट्रोल अपने आप पर नहीं होता, इसलिए वो सुधरती भी नहीं है। तो ये एक बुरी बात है, इसलिए बहुत बार उनको वहीं पे अटकना पड़ता है। बाद में वहाँ से मतलब सुधर कर जाने के लिए उनको तकरीबन 500, 600, 700, हज़ार साल भी लगते हुए दिखाई दिए हैं। तो इस तरीके से मतलब आत्मलोक का जो तीसरा लोक है उसकी कहानी है। ये जो लोक है वो एकदम बुरा भी नहीं है, जितना पहला दूसरा लोक है, लेकिन फिर भी ये इतना अच्छा नहीं है। मतलब एक साधारण जो इंसान होंगे हमारे आप जैसे, उनको ये बहुत ही ज़्यादा बुरा ही लगेगा, उनके लिए ये नरक ही है। तो पहले जो तीन लोक है दोस्तों वो नरक ही है, इसके बारे में हमने डिटेल में जानकारी लेने की कोशिश करी। अब हम इसके बाद चौथा जो लोक है इसके बारे में जानकारी लेंगे, क्योंकि जो चौथा लोक है वो नरक नहीं है, वो कहीं ना कहीं एक ऐसा लोक है कि जहाँ पर अच्छी भी चीज़ें हैं, कुछ बुरी भी चीज़ है। तो उसको हम बहुत ही ज़्यादा डिटेल में जितना हो सके, मुझे जितनी बातें पता है मैं आपको अगले वीडियो में उसके बारे में ज़रूर जानकारी दूंगा दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपने किसी अपने को खोया है और अगर आप किसी जेन्युइन भरोसेमंद थेरेपिस्ट की तलाश कर रहे जो आपके अपनों के संदेश आपको दे सके, तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। हम जितना हो सके आपको किसी अच्छे थेरेपिस्ट के बारे में बताने की कोशिश करेंगे जो आपको बहुत ही अच्छे से संदेश दे और आप अपने जीवन में आगे बढ़ पाए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।